भारतीय सिनेमा का सबसे महान शोमैन यानी Raj Kapoor के सौवां जन्मदिन पर हम आपको उनकी ज़िंदगी की कुछ यादगार फिल्मों से रूबरू कराते हैं। उन्नीस सौ इक्यावन की फिल्म आवारा एक क्राइम ड्रामा फिल्म है। इसे Raj Kapoor ने निर्देशित और निर्मित किया है। फिल्म में Raj Kapoor, पृथ्वीराज कपूर, नरगिस, लीला चिटनिस, के एन सिंह ने मुख्य भूमिकाएं निभाई। इस फिल्म के लिए Raj Kapoor ने चार्ली चैपलिन के प्रतिष्ठित ट्रैम्प व्यक्तित्व को अपनाया, लेकिन इसमें एक देसी स्पर्श भी जोड़ा। शैलेंद्र द्वारा लिखित और शंकर जयकिशन द्वारा रचित संगीत में मुकेश का सदाबहार गीत आवारा हूँ भी शामिल है। आवारा ने न केवल भारत में बल्कि रूस में भी लोकप्रियता हासिल की, जहां फिल्म और गाने रूसी भाषा में डब किए गए थे। Raj Kapoor द्वारा निर्देशित फिल्म को टाइम मैगजीन ने दो हज़ार बारह में ऑल टाइम सौ महानतम फिल्मों में से एक के रूप में सूचीबद्ध किया था। आवारा की अपार सफलता के बाद Raj Kapoor ने अपनी अगली फिल्म श्री फोर ट्वेंटी की शुरुआत की। उन्होंने इस फिल्म का निर्देशन किया और मुख्य किरदार निभाया। उन्नीस सौ पचपन की इस फिल्म में उन्होंने नए भारतीय राज्य में गरीबी, बेरोजगारी और राष्ट्रीय गौरव के मुद्दों को उठाया और साथ ही रोमांटिक कथानक में दर्शकों को रुचि बनाए रखी। फिल्म में नरगिस, नादिरा और ललिता पवार भी मुख्य भूमिकाओं में है। यह फिल्म बॉक्स ऑफिस पर बहुत बड़ी हिट रही और इसने तीन पॉइंट नौ करोड़ रुपए से अधिक की कमाई की। इसको बेस्ट फीचर फिल्म का नेशनल अवार्ड भी मिला। शंकर जयकिशन की संगीत जोड़ी द्वारा रचित मुकेश की मधुर आवाज़ में फिल्म का गाना मेरा जूता है जापानी ने पूरे देश में धूम मचा दी। इसे आज़ाद भारत में एक देशभक्ति गाने का प्रतीक माना गया। उन्नीस सौ छप्पन में रिलीज हुई फिल्म चोरी चोरी, निर्देशक आनंद ठाकुर, संगीत शंकर जयकिशन। फिल्म में Raj Kapoor और नरगिस ने मुख्य भूमिकाएं निभाई। इस फिल्म में Raj Kapoor ने एक पत्रकार की भूमिका बखूबी निभाई थी, जो Hollywood film It Happened One Night से प्रेरित थी। चोरी चोरी फिल्म ने Raj Kapoor के शानदार अभिनय करियर को और प्रसिद्धि दिलाई। उन्नीस सौ उनसठ की फिल्म अनाड़ी एक म्यूजिकल कॉमेडी फिल्म है। इसको ऋषिकेश मुखर्जी ने निर्देशित किया है। Raj Kapoor और नूतन अभिनीत अनाड़ी एक ऐसे युवक की कहानी थी जो प्यार या पैसे के लिए अपने नैतिक मूल्य से समझौता करने से इनकार कर देता है।
Raj Kapoor ने इस फिल्म के लिए फिल्मफेयर सर्वश्रेष्ठ अभिनेता पुरस्कार जीता। यह उन कुछ फिल्मों में से एक है जिसमें ललिता पवार ने सकारात्मक किरदार निभाया है। संगम 1964 की एक रोमांटिक ड्रामा फिल्म है। इसे Raj Kapoor ने निर्देशित किया है और महबूब स्टूडियो तथा फिल्मिस्तान स्टूडियो के साथ मिलकर निर्मित भी किया है। संगीत शंकर जयकिशन का। Raj Kapoor की इस फिल्म में सबसे महाकाव्य प्रेम त्रिकोणों में से एक दिखाया गया था और इसे बेहतरीन तरीके से किया गया था। संगम Raj Kapoor की पहली रंगीन फिल्म थी, जिसमें उनके साथ वैजयंतीमाला और राजेंद्र कुमार ने मुख्य भूमिकाएं निभाई थी। बॉक्स ऑफिस पर इस फिल्म ने अच्छा व्यापार किया। संगम फिल्म को 11 फिल्मफेयर नामांकन मिले, जिसमें से इसने चार पर कब्जा किया। फिल्म की ज़बरदस्त सफलता ने भारतीय फिल्म निर्माताओं के बीच विदेश में शूटिंग करने का चलन शुरू कर दिया। बासु भट्टाचार्य द्वारा निर्देशित 1966 की फिल्म तीसरी कसम हिंदी उपन्यासकार फणीश्वरनाथ रेणु की लघु कहानी मारे गए गुलफाम पर आधारित है। इसमें Raj Kapoor और वाहिदा रहमान मुख्य भूमिकाओं में है। इस फिल्म ने राष्ट्रीय पुरस्कार में सर्वश्रेष्ठ फिल्म के लिए राष्ट्रपति पदक जीता। 1970 की फिल्म मेरा नाम जोकर एक रोमांटिक ड्रामा फिल्म है। इस फिल्म के निर्माता और निर्देशक Raj Kapoor है। संगीत शंकर जयकिशन का। कहते हैं ये फिल्म Raj Kapoor साहब का ड्रीम प्रोजेक्ट थी। इसे बनने में छः साल लगे थे, इसलिए इसका प्रचार खूब हुआ। शुरुआत में इस फिल्म को समीक्षकों और दर्शकों ने नकार दिया था। बॉक्स ऑफिस पर यह फिल्म उम्मीदों पर खरा नहीं उतर पाई, जिसके बाद Raj Kapoor पर आर्थिक संकट आन पड़ा था। आज इसे एक कल्ट क्लासिक माना जाता है। फिल्म में Raj Kapoor, सिमी गरेवाल, ऋषि कपूर, सेनिया रियाबिंकिना, पद्मिनी, मनोज कुमार, धर्मेंद्र, दारा सिंह, राजेंद्र कुमार ने अहम भूमिकाएं निभाई। इस फिल्म को पांच फिल्मफेयर और तीन नेशनल अवार्ड से सुशोभित किया गया। 1948 में Raj Kapoor ने अपना खुद का स्टूडियो बनाया और आर के बैनर के तहत अपनी पहली फिल्म आग का निर्माण किया। 1948 की फिल्म आग एक म्यूजिकल ड्रामा फिल्म है। Raj Kapoor ने इसी फिल्म से निर्माता और निर्देशकों की दुनिया में कदम रखा। यह नरगिस के साथ Raj Kapoor की पहली फिल्म थी। Raj Kapoor और नरगिस के अलावा प्रेमनाथ और कामिनी कौशल फिल्म में मुख्य भूमिका में थे। उन्नीस सौ उनचास में रिलीज हुई फिल्म बरसात, निर्देशक और निर्माता Raj Kapoor, संगीत शंकर जयकिशन।
इस फिल्म में उन्हें पहचान मिली। यह उनके द्वारा निर्देशित सुपरहिट फिल्मों में से एक थी। Raj Kapoor, नरगिस, प्रेमनाथ, निम्मी, के एन सिंह ने मुख्य भूमिकाएं निभाई। 1960 में रिलीज हुई फिल्म जिस देश में गंगा बहती है। इस फिल्म के निर्माता Raj Kapoor और निर्देशक राधु कर्मकार है। संगीत शंकर जयकिशन का। फिल्म के मुख्य कलाकार Raj Kapoor, पद्मिनी और प्राण है। फिल्म को बॉक्स ऑफिस पर हिट घोषित किया गया था। इस फिल्म को आठ फिल्म फेयर के लिए नामित किया गया था, जिसमें से इसने चार जीते। Raj Kapoor को बेस्ट एक्टर का फिल्म फेयर अवार्ड मिला। Raj Kapoor सिर्फ दो शब्द असंख्य भावनाओं और छवियों को जगाते हैं। वे सभी कालातीत है। व्यापक रूप से भारतीय सिनेमा के सबसे महान शोमैन के रूप में जाने वाले Raj Kapoor की फिल्में आम आदमी की संघर्ष और अंतिम जीत का प्रतिनिधित्व करती है। जाने कहाँ गए वो दिन, कहते थे तेरी राह में नजरों को हम बिछाएंगे।